उत्तर प्रदेश के परताबगड जिले के गढ़ी मानिकपूर में एक ऐसा किला है जिसके बारे में किसी कुछ आइडिया नहीं है तो आएए आज हम इस राहस्माई किले के बारे में आपको दिखाते हैं उत्तर प्रदेश में जब भी नाम आता है साहरी करण का तो एक नाम जरूर आता है गढ़ी मानिकपूर परताबगड के कुंड़ा बिलाक से मात्र 12 किलोमेटर दूर यह साहर गंगा नादी के किनारे बसा हुआ है इतिहासों में मानिकपूर का नाम एक आम भूमिका रहा है आजादी से पहले 1882 में बनी यह टाउंसिप एरिया मानिकपूर का नाम मानिकपूर के राजा मानिकचंदर के नाम से पढ़ा हुआ है राजा मानिक चंदर का किला मानिकपुर के साहाबाद में इस्थित गंगा नदी की किनारे खंडाहर अभी भी आपको मिल जाएगा वहीं से मातर 500 मिटर दूर दहने तरब एक ऐसा किला है लोगों से पूछने के बाद पता चलता है को उसका रास्ता अंदर जाने के लिए यहीं से है तो दरवाजा खुला होता और मैं अंदर चले जाता हूँ अंदर मुझे कार और पपीदे की खेती दिखाई देती है जैसे ही मैं आगे बढ़ता हूँ तो मुझे कुछ बथक दिखाई देती है उसके बाद मुझे वो किला दिखाई देता है जो की अब बिरकुल खंडार हो चुका है और वहां से मानिकपुर को बहुत ही प्यारा खुबस्वरत नजारा दिखाई दिता है लोगों के अनुसर या किला कम से कम 700 साल पुराना है काफी लोगे से पोचने के बाद और गूगल विस सर्च करने के बाद भी इसकी जानकरी पूरी तरीके से नहीं मिल पाई नेक्ट टाइम मैं आपको यहां के तैखाने और सुरंग के बारे में भी दिखाऊंगा और पूरी जानकरी इक साथ बताऊंगा इस वीडियो को अपने दोस्तों तक जरूर भेजें ताकि उनको इतले अपने मानिक पूर में क्या से क्या चीजे थी चैनल को सब्सक्राइब करना बिर्कुल न भूले जिससे नेक्ट वीडियो सबसे पहले आपको दिखें धन्यवाद